क्वेश्चन नंबर पहले का पांचवा, है ना। तो क्वेश्चन नंबर पहले का पांचवा यह है कि टी स्क्वायर माइनस पंद्रह, ठीक, क्या है? टी स्क्वायर माइनस पंद्रह, ये है टी स्क्वायर माइनस पंद्रह। और क्वेश्चन ने ये कहा है कि इस द्विघात बहुपद के हमें शून्यांक ज्ञात करना है और शून्यांक के साथ साथ इनके गुणांकों और शून्यांकों के मध्य जो संबंध होता है उसका सत्यापन करना है। ठीक, तो सबसे पहले तो आप ये देखेंगे कि ये t एक चर पद है और इस पे अधिकतम घात लगी है दो। कितनी घात लगी है? दो अधिकतम घात लगी है, तो इसके शून्यांक कितने आएंगे? दो। ठीक, शून्यांक निकालने के लिए हम क्या करते हैं, बराबर में कर देंगे जीरो। ठीक है, तो यहां पर हम सबसे पहले लिखेंगे शून्यांक निकालने के लिए, शून्यांक के लिए, और शून्यांक के लिए हमें क्या करना होगा, हमें करना होगा टी स्क्वायर माइनस पंद्रह बराबर जीरो। ठीक, तो टी स्क्वायर को हम टी का वर्ग लिख सकते हैं और पंद्रह को रूट पंद्रह का वर्ग लिख सकते हैं। बोले ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि रूट पंद्रह का अगर हम वर्ग करेंगे तो पंद्रह आएगा। अब ये बन गया A square minus B square का फार्मूला। ठीक है, तो एक बार अगर हम आप जानते हैं कि A square minus B square जहां कहीं बनता है वहां हम लिख सकते हैं ए प्लस बी और ए माइनस बी। ठीक, तो ये भी A square minus B square है, मतलब हम लिख सकते हैं टी प्लस रूट पंद्रह और एक कोष्टक में हम लिख सकते हैं टी माइनस रूट पंद्रह बराबर जीरो। ठीक है, अब अगर हम t plus root पंद्रह का भाग जीरो में दे दें तो t minus root पंद्रह बराबर जीरो बचेगा, या t minus root पंद्रह का भाग जीरो में दे दें तो t plus root पंद्रह बराबर जीरो बचेगा। ऐसे ही है ना। तो अगर हम देखें यदि t minus root पंद्रह बराबर जीरो, ये तब हुआ जब हमने t plus root पंद्रह का भाग जीरो में दे दिया। ठीक है, तो t बराबर कितना आ गया, रूट पंद्रह। ठीक, इसे हम मान लेते हैं अल्फा, मतलब ये पहला मूल आ गया हमारे पास में रूट पंद्रह। ठीक, इसके बाद चलते हैं हम दूसरे मूल की तरफ। तो दूसरा मूल हमारे पास में यहाँ पर निकलेगा t minus root पंद्रह बराबर हमने जीरो किया था, t plus root पंद्रह का भाग दे दिया था। अब की बार में हम t minus root पंद्रह का भाग देंगे तो बचेगा t plus root पंद्रह बराबर जीरो।
रूट पंद्रह को उस पक्ष में ले जाएंगे तो माइनस का रूट पंद्रह आ जाएगा, यानी ये दूसरा मूल आ गया। इसको हम बीटा भी मान सकते हैं। बात समझ में आ रही है ना बेटा? तो ये बीटा हो गया माइनस रूट पंद्रह। तो हमारे पास में इस द्विघात बहुपद के शून्यांक आ गए, एक प्लस रूट पंद्रह के रूप में, दूसरा माइनस रूट पंद्रह के रूप में आ गया। ठीक है, एक तरीका इसका और भी था निकालने का, वो देखो शून्यांक निकालने का तरीका हम बता रहे हैं। एक तरीका ये भी था, यहां से समझेंगे, टी स्क्वायर माइनस रूट पंद्रह का स्क्वायर था, बोलो था बराबर जीरो। तो हम ऐसा भी कर सकते थे टी स्क्वायर बराबर रूट पंद्रह का स्क्वायर, पक्षांतर करते तो माइनस का रूट पंद्रह स्क्वायर बराबर प्लस का रूट पंद्रह स्क्वायर हो जाता। और अब हम वर्गमूल ले लेते हैं, जब हम वर्गमूल लेते हैं तो एक संख्या जो होती है वो एक प्लस की आती है और एक माइनस की आती है। तो यहीं पर हम चाहते तो लिख सकते थे टी बराबर प्लस माइनस रूट पंद्रह। तो एक बार टी बराबर प्लस रूट पंद्रह और दूसरी बार टी बराबर माइनस रूट पंद्रह निकल करके आ जाता। ठीक है, चलिए तो ये तो हो गया। अब टी स्क्वायर माइनस पंद्रह के गुणांकों को देखना है हमको, तो यहां पर हम लिखेंगे टी स्क्वायर माइनस पंद्रह की तुलना हम करेंगे। देखो हमने एक इक्वेशन बताई थी आपको, कौन सी इक्वेशन, द्विघात समीकरण की इक्वेशन बताई थी, A x square plus B x plus C, ये एक द्विघात बहुपद होता है। A x square plus B x plus C ये एक द्विघात बहुपद होता है। अब इससे हम इसकी तुलना करवाएंगे। तो देखो बेटा, जब हमारे पास में दिया गया बहुपद में चर पद के रूप में x हो तो हम a x square plus b x plus c से तुलना कराते हैं। जब हमारे पास में दिया गया बहुपद चर पद के रूप में t है तो हम तुलना कराएंगे a t square plus b t plus c t से। अगर y के रूप में हो तो a y square plus b y plus c, मतलब जो चर पद के रूप में दिया गया है वही चर पद उपयोग में लाते हैं इस x के स्थान पर। तो की तुलना हम करेंगे a t square plus b t plus c से। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। तो अब देखिए टी स्क्वायर का गुणांक ए है और यहाँ टी स्क्वायर का गुणांक एक माना जाएगा, मतलब कुछ भी नहीं है तो एक का गुणा माना जाएगा। तो ए बराबर आया एक, टी का गुणांक है बी और यहाँ पे टी वाला कोई पद नहीं है, ये है टी स्क्वायर और ये है अचर पद, टी वाला कोई पद नहीं है, तो जब कोई पद नहीं है तो उसका गुणांक भी शून्य होगा। कितना होगा? शून्य होगा। इसके बाद अचर पद इसमें सी है तो इसमें अचर पद कितना है? माइनस का पंद्रह है। बात क्लियर है? ए बी सी मिल गए हमको, मिल गए। अब हम जानते हैं कि मूलों का योग कितना होता, मूलों का योग, ठीक। तो मूलों का योग हमने पढ़ा एक फार्मूला, अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बटे ए। अल्फा बीटा है शून्यांक या मूल, और माइनस बी बटे ए, तो ये बी और ए क्या है? गुणांक, उस बहुपद के क्या है? गुणांक है। अल्फा का मान हमारा कितना आया था बेटा? रूट पंद्रह, और प्लस बीटा का मान कितना आया था? माइनस रूट पंद्रह, ऐसा ही है ना। बराबर में ये सत्यापित करना है, मतलब ये चीज हमारी बराबर आना चाहिए। माइनस बी, बी का मान क्या है बेटा? जीरो, और ए का मान क्या है? एक। अब प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और प्लस रूट पंद्रह से माइनस रूट पंद्रह घट जाएगा, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आएगी? जीरो, और एक में जीरो का भाग देंगे तो जीरो। तो देखो एक गुणा एक तो सत्यापित हो गया, मूलों का योग जो है वो सत्यापित हो गया, जीरो बराबर जीरो आ गया। अब मूलों का गुणा दूसरे नंबर पे हम इसको सत्यापित करते हैं, मूलों का गुणनफल, मूलों का क्या गुणनफल होता क्या है? अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बटे ए। अल्फा का मान कितना था बेटा? रूट पंद्रह, देख लो ना आप, ठीक। बीटा का मान कितना था? माइनस रूट पंद्रह बराबर सी का मान कितना था? माइनस पंद्रह, सही है। ए का मान कितना था? एक। रूट पंद्रह का रूट पंद्रह से गुणा होगा तो रूट खत्म हो जाएगा और यहाँ आ जाएगा माइनस पंद्रह और बराबर में ये भी माइनस का पंद्रह, तो ये भी सत्यापित हो गया। तो इस तरीके से जो पहले क्वेश्चन में छह सवाल आपको दिए हैं उनमें से हर एक द्विघात बहुपद दिया हुआ और उस द्विघात बहुपद में हमको निकालना पड़ता है सबसे पहले शून्यांक। शून्यांक निकालने के लिए हम करते हैं उसके बराबर जीरो, फिर करते हैं उसके गुणनखंड, गुणनखंड करके निकाल लेते हैं शून्यांक। फिर करते फिर करते हैं हम मूल द्विघात बहुपद से उसकी तुलना, यानी A T square plus B T plus C या A X square plus B X plus C या A Y square plus B Y plus C से तुलना करके ए बी सी के मान निकालते हैं। फिर हमने आपको बताया था मूलों का योगफल होता है अल्फा प्लस बीटा और मूलों का गुणनफल होता है अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बटे ए, अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बटे ए। अगर दोनों की वैल्यू आपस में समान आ रही है तो हमारा सत्यापित हो गया है।
क्लियर है? अब हम चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। 2.2 में सिर्फ है दो क्वेश्चन। पहले क्वेश्चन में आपका ये था शून्यांक निकालिए, गुणांकों और शून्यांकों में संबंध सत्यापित कीजिए। दूसरा क्वेश्चन अब हम देख लेते हैं इस प्रश्नावली का। तो दूसरा क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है? दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए। क्या? द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यांकों के योग तथा गुणनफल क्रमशः दिए गए हैं। मतलब जो कुछ भी दिया गया है वो शून्यांकों का योग और गुणनफल दिया गया है। जैसे आपका होगा ना बेटा, जैसे आपको पहला सवाल है, दूसरे का पहला, दूसरे का पहला उसने कहा है कि मूलों का योगफल और मूलों का गुणनफल दे रखा है। शून्यांकों का योगफल और शून्यांकों का गुणनफल है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे शून्यांकों का योगफल, यह हमें दिया है। शून्यांकों के योग को किससे लिखते हैं बेटा? अल्फा प्लस बीटा से। ये कितना है? एक बटे चार, यानी पहले जो वैल्यू है वो एक बटे चार शून्यांकों का योग दिया है। फिर कॉमा लगा के दूसरी वैल्यू भी दी है, चेक कर लो। तो यहाँ पे लिखा है शून्यांकों का गुणनफल, शून्यांकों का क्या? गुणनफल। तो गुणनफल क्या होता है? अल्फा इंटू बीटा, जो कि दिया है माइनस एक, शून्यांकों का गुणनफल दिया है माइनस एक। अब उसने कहा है कि द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात कीजिए? द्विघात बहुपद। बेटा हम जानते हैं कि द्विघात बहुपद जो होता है, द्विघात बहुपद, उसे हम लिखते हैं एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योगफल, बताया था आपको, इंटू एक्स प्लस मूलों का गुणनफल। ये है इक्वेशन। किसी द्विघात समीकरण को अगर हमें निकालना है, द्विघात बहुपद को निकालना है, तो हमें मूलों का योग पता होना चाहिए और मूलों का गुणा पता होना चाहिए, या मूलों का योग और गुणा ना पता हो तो हमको पता होना चाहिए उसके मूल, अर्थात शून्यांक। शून्यांकों को ही मूल कहते हैं। तो अगर हमें शून्यांक पता है तो हम उसका योगफल निकाल लेंगे, तो वो कहलाएगा शून्यांकों का योगफल। और शून्यांक पता है तो हम उनका गुणनफल निकाल लेंगे, वो कहलाएगा शून्यांकों का गुणनफल। जब योगफल और गुणनफल आ जाएगा तो हम इस इक्वेशन में मतलब कि इस बहुपद में रख देंगे, तो हमारे पास में एक द्विघात बहुपद निकल आ जाएगा। तो ये आ गया एक्स स्क्वायर माइनस अल्फा धन बीटा का मान है एक बटे चार, तो ये आ गया एक बटे चार एक्स, ये वाला रख दिया, plus alpha beta, alpha beta का मान है माइनस एक, तो यहाँ पे रख दिया हमने माइनस एक। तो ये कितना बन गया एक्स स्क्वायर माइनस एक बटे चार एक्स और माइनस का प्लस माइनस का गुणा होगा तो माइनस आएगा, तो ये मिल गया हमें बहुपद, राइट। तो अब आपको ये पता होगा कि शून्यांकों का योगफल अल्फा प्लस बीटा दिया है हर क्वेश्चन में और गुणनफल दिया है हर क्वेश्चन में, तो आपको क्या निकालना है? सिर्फ आपको निकालना है शून्यांकों द्विघात बहुपद निकालना है। तो द्विघात बहुपद तो निकालते बन जाएंगे। अब इनमें किसी को कोई भी डाउट हो तो वो लोग पूछ लेना, ठीक।